एपिसोड की शुरुवात में हम देखते है सुनोच को जिसे यहाँ पे एक मौल देखता है और यह से देखे सोचता है कि यह जगे तो जल्दी थबाहूने वाली है यह इसके लिए खतरनाक हो सकती है यह फिर इस अपने फैमिली के वहाँ पे जानी के लिए कहता है पर यह मौ को लेकर की रियस हूँ यह कहता है कि आपने कहा कि हमारी नेक्स डेशनेशन सी ओलोगी जब हम पॉटी से भाण निकले पर आखिरकार आपने जगे को क्यों चुना यह कहता है कि तुम्हें अभी वह याद है यह कहता है कि हमेतना भी इस टूपड नहीं हो यह फिर इसे कहता है कि दरसल इस जगे को मैं इसले चुना क्योंकि वह दिन करीब आती जा रहा है यह कहता है कि कौन सा दिने जिकी इसे कहता है अगर मैं तुम्हें बता भी तू तो भी तुम समझनी पाओगी तुम कह सकते हो कि उस दिन सियोल जो है वो पूरी तरह तभा हो गया और उसे कि तुम्हारे शुक्रिया मेरे एक चोटे से काम के लिए तो उनने मुझे एतना सारा पैसा दिया मुझे बस उस लड़के को मौल से मिलाना था बस अब फाइन रिलुस लड़के के मास्टर के प्ले कूं हम में बंद कर सकता हूं यह कहा था हूर मैं अपने प्लैन को ले प् तभी इसे एक बुड़ा आदमी टकरा जाता है जो कि कहता है कि मुझे लगा ही था कि स्नोच यहाँ पे किस दिन स्कैम होई जाएगा। दूसरा आद में कहता है कि तुम यह कहना चाहते हो कि जो उसका एडवेंचरर मास्टर था उसने क्विट कर दिया है यह कहता है कि यह स्नोच को इतना बड़ा जटका लगा इस चीज़ से वो अप तक अपने घर के बाहर भी नहीं आया है। वो इसे कहता है कि तुम बोर हो चुके हो यह अपने बेट पे यहाँ पे इस लेटा दिता और कहता है कि तुम्हारी लाइब बहुत बढ़ी है तुम्हें किसी से धोका खाना नहीं बढ़ता है और तुम ज़्यादा सोचते भी नहीं हो पर यहाँ पर नौए में से गुष्ट कि ऐसा ही हूँ उस दुकानदार ने तो कहा था कि यह कपड़े मेरे उपर अच्छे लग रहे है तब ही यहाँ पे जिकी कुछ लोगों को चल पर उचलते हुए देखता है यहाँ इनसे से पूछता है कि सर जिकी वो क्या है यह कहता है कि तुम इन दिखनी रहा क्या वो लो है पर इसके लिए को पकड़ लेता है और इनिकी तरफ फेक देता है जिससे यहाँ पर इनका एक आग्ए घायल हो जाता है और यह लोग नीचे गिर जाते है जिकी फिर इन से पूछता है कि आखिर कर तुम लोग कौन हो पर वो लोग इसकी बात निसुनते हैं और इसकी में ने सीधे सीधे सवाल का जवाब की नहीं देती जब कोई तुम से कोई सवाल पूछता है तो पर ये लोग इसके बात दिये सुनते और उसके उपर दुबारा हमला कर देते हैं जिके किसी तरह इन दोनों को हरा देता है पर इनका जो लीटर होता है वो सनोच को लेकर यहां पर कुछ लोग इसका रास्ता ब्लॉग कर देते हैं ये कहता है कि आखिर कर तुम लोग हो कौन पर ये लोग इसकी बात नहीं सुनते और बेना वजह के इसके उपर हमला कर देते हैं और इसे ना चाहकर भी इनसे लड़ना पड़ता है जैके फिर सोचता है कि इनहें देंखे नोयम से तो जुड़ी वह नहीं हो वहीं पर आदमी नोयम को इसे चिन लेता है यह से कहता है कि तुम जैसा है कावर्ट भी तुच्चे से मॉल के साथ रिष्टा बनाने के बाद इतनी हिम्मत दिखा सकता है ये फिर सनौज को नीचे फेक दीता है ये इससे फिर पूछता है कि आखिर कर तुम किसी चीज के बारे में बात करे हो और आखिर कर ये कौन सी जगे है तब ही इस माइन को धीक से देखता है और ये थोड़ा हैरान हो जाता है यहाद में फिर इसे पूछता है कि क्या हुआ, तुम किसी चीज़ को ढूंड रहे होगा, जो कि इन पत्रों के पीछे है, तुमारा अचारा को देख के तो लग रहे हैं, अब तुम यह पूछोगे, कि आखिर कर मुझे इस चीज़ के बारे में कैसी पता, यह ज़्यादा इस तुमारे आखों को मैं पढ़ सकता हूं, कि तुमारे अंदर कितना ज़्यादा रेस्प्रेशन है और सैडनेस है, ऐसा कि तुम अपने फादर के ग्रेव को देख रहे हो, तुनोच फिर इसे पूछता है कि तुम मेरे फादर को जानते थे, यह कहते हैं, मैं उसे काफी देख लो जो उस पतरों की नीचे सारी है, वो एक सीलिंग स्टोन है, उसे यहां पे बीस्ट आफ माइन्स के लिए रखा गया था, पर तुमारे फादर ने गलती से उसे टच कर दिया, जिस वज़े से उसके अंदर का जो बीस्ट था, वो आज़ाद हो गया, और यहां पे कॉलैप्स हो गया, जिस वज़े से तुमारे फादर भी यहां पे दफन हो गया, तुम अदास हो, क्या तुम्हें गुश्टा आ रहा है, अगर ऐसी बात है तो फिठीक है, तुम्हें पता है, जिस नहीं तुमारे पेता को चीना, और जिस वर्जे से तुम माइन्ड का काम क इतना हेट करते हो, और जो बीस माइन्ड मॉंस्टर है, वो और कोई नहीं, वो तिमारा ये दोस्त मोल है, ये मॉंस्टर है, जिससे सबसे ज़्यादा तुम हेट करते हो, अब जल्दी करो इसके उपर अपनी जज़्जमन पास करो, ये कहा था कि तुम क्या बात कर रहे हो, नो है मैं ऐसो नहीं कर सकता, ये आदमी इसे बताता है कि इसी वज़े से यहाँ पे अर्थ को ये कहा था, जिस वज़े से तुमारे पेता मारे गए, ये वही उस माइन का बीस्ट है, जिसने तुमारे पेता को मारा है, और मुझे अब तक विश्वास नहीं हो रहा है, ये परिवार के साथ घूम रहा है, जिससे इसने मारा है, ये मनी मन में तुमारे उपर हस रहा होगा, अब चल्दी करो इस कमीने के उपर जज़्मेंट पास करो, वही पर हमें जिक्ये को दिखा जाता है, जो कि ये सोच रहा होता है, कि उस कमीने से जैसी मैंने इस बारे में प जो चैब मुझे फिर से कहा कि तो महारा नम नम तो यहां पर लेए तंगे लनागा तो इसे ऊच्छा पर यहां पर रहा है रहा हो क्या नॉयम ऐसा था नहीं नॉयम थोड़ा अलग था वो बिना वज़े के किसी के उपर हमला नहीं करता था इसका मतला भी अभी होश में नहीं है ये फिर इसे कहता है ये है इससे पहले मैं तुम्हें मार मार के होश मिलाओ अपने आपको होस में लाने की कोशिश करो ये फिर इसक्यूप पर हमला कर देता है पर नॉयम इसके हमले को रोक लेता है ये फिर इसक्यूप और दुबारा से हमला करता है पर जिक्ये देखता है इस हमले से से कुछ भी नहीं हुआ होता है ये धरे-धरे ताकत बर बनता जा रहा है इससे पहले बात बिगड़ जाए मुझे इसे किसी भी हालत में रोकना पड़ेगा पर वो आदमे इसके हमले को रोक लेता है कि तुम्हें एक आम आदमी के लाइफ की वैल्यू करने चीए तुम अगर इसे मारोगे तो तुम हैल जाओगी ये फिर इसे पूछता है कि आखिर कर तुम कौन हो और आखिर कर तुमने सुनोज को क्या बना दिया है ये कहता है ये बढ़िया नहीं है क्या जिकी इसे कहता है कि लगता है कि तुमने उसे किसी mythical creature के साथ merge कर दिया है कही तुमने उसे trend of earth नौयम के साथ तुम merge नहीं किया है इसकी यह बास उनकी याद मी सोच नहीं लग जाता है कि आखिर कर इसे इस बारे में कैसे बता है इस बच्चे ने उस creature को नौय नाम दिया इस बारे में तो किसी पता नहीं हो ज़िए था यह आदमी फिर से पूछता है कि आखिर कर यह information तुम्हें कहां से मिली यह कहता है कि मेरी जिन्दगी इसकी उपर dependent है तो मैं तुम्हें यह नहीं पता सकता तो यह कहता अगर ऐसी बात है तो फिर ठीक है मुझे तुम्हें फोर्स करना ही पड़ेगा ताकि मैं इस information के बारे में पता रगा सकूँ यह फिर अपने शरीर को ताकतवर बना लेता है और muscular हो जाता है पर इसे देखे स्नौच इसकी उपर हमला कर दीता है यह आदमी उसे पकड़ती हुए कहता है कि यह कितनी शरब की बात है तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हारे लिए खतरा हूँ यह फिर इसे हावा में फ ले जाओंगा अब जब हमारे रास्ते का obstacle हट चुका है तो चलो अब हम one and one कर सकते हैं यह दोनों फिर यहां पर लड़ने लग जाते हैं जहां पर यहां पर बारी पढ़ने लग जाता है पर जिकी भी कम नहीं हो तो वो अपने तलवार से इसके हमले को रोक रहा हुता है इ आदमी से पूछता है कि आखिर कर तुमने ऐसा कैसे किया पर जिकी एक्स प्ले ना करती हुए इसका दूसरा हाथ भी कार देता और इसे पूछता है कि आखिर कर सनौच कहां पर है वहीं हैंस को दिखा जाता है जो किसी तरह यहां पर ढूंते हुए आचुका होता है वह सोचता है कि आखर कर इसे किस तरह की ट्रेइनिंग मिले कि यह कर सकता है पर एक जिज कनफा में आगर वो चीज मुझे हेट करती है तो मैं तुरंती मारा जाओंगा तब इस नोच उस बड़े से स्ट्टान को इस क्यों पर फेक देता है यह सोचता है कि इसे मैं डॉज ने कर स कि कोशिश करता है और वो इसके हमले को रोक नहीं पहता है कि क्रोशो करो और ये अपने हाथ को इसकी मूँ पे लगा देता है हामे फिर सनोच के अंतरमन में दिखा जाता है जहां सनोच सोच रहा होता है कि आखिर कर मैं कहाँ पे हूँ तब ही ये नौएम को देखता है जो कि काफी गुस्से में होता है तुमने मेरे फादर को intentionally नहीं मारा था इसमें तुम्हारी गलती नहीं है मेरे फादर बस गलत जगे पे गलत समय पे थे इसी वज़े से वो मारे गए मुझे माफ कर दो मैंने तुम्हें गलत समझा और मुझे पता है कि तुम हट वे हो पर मुझे अच्छा लगे कि हम पहले जैसे थे वैसे बन जाए मुझे पता है ये पॉसिबल नहीं है तो 9 अमर क्या हम दोनों अपना फ्यूचर एक दूसरे के साथ तैग कर सकते हैं ये फिर यहाँ पे इस चीज़ के लिए मान जाता है कि जब मैं वहाँ पे पहुचा तो वहाँ पे कुछ में नहीं था मुझे वहाँ पे जोरदार आवाज सुनाए दी थी इसी वज़े से मैं वहाँ पे आया था पर क्या आपको सच मुझ लगता है कि उन्हें इस बारे में पता नहीं चलेगा यह कहता कि जंदा मत करो मैंने उन लोगों की बोडिस को ठिकाने लगा दिया है जोने नहीं यह चीज़ की थी तो किसी को भी पता नहीं चलेगा पर मोर इंपोर्टरिल ली वो कभी यह इमेजिन ही नहीं कर सकते है कि जैसा माइनरी स्चेज में इन्वाल्व हो सकता है अब जब तुम दोने ने कॉंट्रेक्ट फॉर्म कर लिया है तो मेरे हिसाब से तुम दुबार से सिटी को तभा करने ने निकलोगे और मेरे हिसाब से तुम्हारा माना नॉयम के लिए एकदम परफेक्ट है तो तुम किसी चीज के बारे में सोच की नहीं लिए तो यह कहता है कि रिटन यह कहता है कि हाँ तुम एक एक स्प्लोरर बना चाते थे ना इस वज़े से तुमने एक फ्रॉड से भी लेसन लिया तो तुम क्या सहस्तिया हमारे साथ आ के कुछ अच्छे करम करना चाहोगे क्या और यहां से कहानी ऊटू भी कंटीन हो जाती है अगर गाइस आपको यह वीडियो पसे नहीं तो प्लीज लाइक सब्स्राइब और शेयर करना मत बुला और हाँ गाइस इस वीडियो में मैंने टोटल 16 से ले तक 20 चैप्टर तक एक्स्प्लेइन किये इसका मतलब इसके जो अगले चैप्टर आने वाले है वो एक एक या दो दो करके आने वाले और ये काफी जल्दी में इमानवर रिलीज हुई है तो मैंने कुछ दिन लेके इनने पूरी तरह एक्स्प्लेइन किया है आपको इस वीडियो कैसे लग रहे है कैसे नहीं प्लिस कमेंट बताना मत भूलना और हाँ इसकी जो अगला चैप्टर है वो अगले हफ़ते आएगा तो उसके लिए वेट करिएगा आखरी में जाते है इस रिपतना है क्यों गईस थैंक्स वीडियो मिलता है होफ़ले आप सब बढ़े होंगे थैंक्स ववच्चिन गईस